हे गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जम्मू रिएक्ट्स में। तो दोस्तों एक बार फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूं और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके सवाल। जी हाँ दोस्तों, मेरी जो लास्ट वीडियो थी उसमें आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे हैं। मैंने पूछा था आपसे कि अगर आपका कोई सवाल होगा तो आप मुझे बता सकते हैं, और वो सवाल काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। सारे के सारे सवाल J K S S B class fourth के रिज़ल्ट के हवाले से हैं। बस आपको इस वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक देखना है। क्या पता वो सवाल आपका भी हो, आपका भी वो डाउट हो J K S S B class fourth के रिलेटेड, और आपको क्या पता एक अच्छा जवाब मिल सकता है। तो बस आपको वीडियो में बने रहना है, और चैनल पे अगर न्यू आए हो तो जल्दी से जाके यार चैनल, ये जो चैनल है जम्मू रिएक्ट्स, उसको सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि आज की इस वीडियो में मैं आप सिर्फ और सिर्फ आपके सवाल लेने वाला हूं। तो मेरे पास कुछ सवाल आए हैं तो वो मैं अभी आपके पास साथ सामने रखूँगा। जो सवाल अप्रोप्रिएट लगेगा उसी के साथ जवाब दें। तो दोस्तों सबसे पहले सवाल है सचिन डिगरा जी का। ये कहते हैं कि I have a question, मेरी ग्रेजुएशन 2021 मार्च कंप्लीट हुई है, मैं एलिजिबल तो हूँ बट फ्यूचर में ग्रेजुएशन बेस्ड बेस के अप्लाई करना होगा तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी? हाँ, तो इनका बड़ा एक अच्छा सवाल है कि अगर मैं अभी ट्वेल्थ बेस पे, क्योंकि शायद ये अंडर ग्रेजुएट होंगे, तो अगर अभी ये फॉर्म, ये सपोज़ इन केस इनकी सिलेक्शन हो जाती है तो आगे जाके इनको कहीं ग्रेजुएशन बेस पे अप्लाई करना हो तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? तो बिल्कुल भाई, कुछ भी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको बिल्कुल भी फ़िक्र लेने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि ऐसा ही सवाल एक बार पहले भी मेरे पास आया था कि क्या ज्वाइन करने के बाद कभी अगर जॉब को क्विट करना हो तो कर सकते हैं? तो डेफिनेटली वो आपका राइट है, आप जब मर्ज़ी चाहो जॉब को कर सकते हो, जब मर्ज़ी चाहो क्विट कर सकते हो, उसको आपको कोई भी नहीं रोक सकता। तो बिल आप इस चीज़ की बिल्कुल भी फ़िक्र ना करें। उसके अलावा दूसरा सवाल है, अभी जी लिखते हैं, सर एक क्वेरी है मुझे, एक्चुअली मेरे ब्रदर की जॉब लगी है सात जून 2021 को, मतलब अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले। हाँ, मुझे अनएम्प्लॉयमेंट वाला सर्टिफिकेट बनवाना होगा तो कैसे बनेगा, क्योंकि सबका फॉर्मेट तो सेम रहेगा, इस बारे में क्लैरिफाई कर दीजिए। तो भाई अगर आपने पहले पाँच नंबर आपके उसमें ऐड हो गए हैं तो अब आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जब आप ये सर्टिफिकेट बनाने जाओगे कि no person in family member in government employee, तो आपके लिए जो भी आपका कंसर्न्ड तहसीलदार होगा तो वो आपको तो देगा ही नहीं ये सर्टिफिकेट, क्योंकि जब उसको पता चल जाएगा कि आपके फैमिली में कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आपके लिए थोड़ा सा इशू है, क्योंकि आपका नहीं बन पाएगा ये, क्योंकि आपके घर में तो आप फैमिली मेंबर में गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, तो मोस्ट प्रोबेबली आपके चांसेस नहीं है कि आपको वो पाँच नंबर आगे मिल सकें, क्योंकि सर्टिफिकेट जब तक प्रोवाइड नहीं होगा। तो नेक्स्ट Question है पंकज कुमार का, आ, इनका Question देख लेते हैं पंकज कुमार का क्या है।
रिट करने की बात ही नहीं, जो ग्रेजुएट्स होंगे उसके हिसाब से खुद प्रॉपर वेरिफिकेशन करवाएंगे उसकी डॉक्यूमेंट्स की, no one produce fake affidavit. तो इन्होंने अच्छी बात की है कि फेक डॉक्यूमेंट तो कोई प्रोवाइड नहीं कर सकता, सही बात है इनकी। तो उसके बाद नेक्स्ट Question है हबीब लोन का, वो कह रहे हैं सर प्लीज़ बताएं कि हम कैसे कंफर्म करें कि हमें वो पाँच पॉइंट दिए हैं या नहीं। तो भाई पाँच पॉइंट्स दिए हैं, ये सवाल पहले भी था, तो वो आपको जो टेंटेटिव रिज़ल्ट आपका आया था तो उससे पता चलेगा कि आपको पाँच पॉइंट मिले हैं या नहीं है। आपको जाना है जो सबसे पहली नोटिफिकेशन आई थी Jkssb की प्रोविजनल टेंटेटिव रिज़ल्ट, वहाँ पर हर चीज़ की डिटेल दी है कि आपको वो टेन मार्क्स आपके होम डिस्ट्रिक्ट के मिले हैं, पाँच पॉइंट्स आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं वह है जो उसके मिले हैं, तो सारी डिटेल्स वहीं पे मिलेंगी आपको। अच्छा, राहुल कुमार जी पूछते हैं भाई एजुकेशन नहीं छुपा सकते, टेंथ के रोल नंबर पे सारा, ये बिल्कुल सही बात है, कोई भी अपनी क्वालिफिकेशन नहीं छुपा सकता। अच्छा, तो नेक्स्ट Question है हमारे पास हाशिम बाबा का, वो कहते हैं what if graduates provide affidavit will the board take immediate action. बिल्कुल सर, एक्शन लिया जाएगा, बहुत जल्दी एक्शन लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस इतनी ज़्यादा हो गई है, जो पहले फॉर्म्स निकलते थे तो ना पता ही नहीं होता था, टिपिकली एक डिस्ट्रिक्ट में फॉर्म निकलते थे, कुछ लोगों को पता होता था, और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ग्रेजुएट्स भी फोर्थ क्लास की जॉब कर रहे हैं। पर यहाँ पे अब इशू ये है कि हर किसी को पता है, कहीं पे भी अगर ऐसा होगा तो कंप्लेंट जल्दी हो जाएगी और Jkssb बिल्कुल भी उस चीज़ को नहीं मानेगी, क्योंकि पहले भी ऐसे केसेस हो चुके हैं जहाँ पे कंप्लेंट हुई है उनको टर्मिनेट किया गया है। तो नेक्स्ट Question की तरफ आते हैं, इस्लाम the right path पूछते हैं please bro reply to my comment, I have enquiry. भाई मेरा मेरा भाई एसपीओ है, मुझे पाँच पॉइंट मिलेंगे अनएम्प्लॉयमेंट के, मैंने वहाँ मेंशन किया है कि मेरे घर पे कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है। तो भाई आपको भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि एसपीओ जो है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय, और अब तो एस पी ओज़ की सैलरीज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि जब आप सर्टिफिकेट बनाने जाओगे तो कोई भी तहसीलदार आपको प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है आपके लिए वो फाइव पॉइंट्स को कंटिन्यू रखना। अच्छा, टेक मी पूछते हैं sir my points are forty open Anantnag five unemployed के नहीं मिले, कोई चांस है? तो भाई सबसे पहले तो अगर आपको पाँच पॉइंट्स नहीं मिले थे और आपके घर पे कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं, एम्प्लॉयड नहीं है, तो आपको एक एम्प्लॉय सॉरी आपको एक ईमेल करनी थी Jkssb को रिज़ल्ट के बाद, जहां से आपको पाँच पॉइंट्स मिल सकते थे। अगर आपने वो भी नहीं किए तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा, क्या पता Jkssb कोई और अगर इन केस इसमें कोई चांस देती है तो तभी आपका पाँच पॉइंट ऐड होने का चांस हो सकता है। उसके बाद जो सवाल है मिस्टर आदिल का है, sir I have a question regarding my father is a casual labour, मैंने वहाँ पे लिखा है कि कोई भी घर, हाँ तो बिल्कुल भाई आपको फ़िक्र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कैजुअल लेबर जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होता है, वो तो एक दिहाड़ीदार इंसान होता है, तो आपको फ़िक्र करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको अगर आपने पाँच पॉइंट्स आपको मिले हैं तो वो आपको नहीं कटने वाले और आपका ईजिली सर्टिफिकेट भी बन जाएगा।
अच्छा, निज्जू सकारिया लिखती हैं क्या ना क्विट my job after joining? तो बिल्कुल मैम, आप, आप किसी भी टाइम पे अपनी जॉब को क्विट कर सकते हैं, वो आपका पर्सनल राइट है, आप जॉब करना चाहो या ना करना चाहो। उसके अलावा हाँ, विशाल भगत जी का एक बड़ा इंटरेस्टिंग Question है और ये काफ़ी लोगों का Question था कि सर टेन प्लस टू वालों को भी बनाना है Affidavit? तो बिल्कुल भाई, Affidavit सभी को बनाना है, चाहे वो टेंथ है या ट्वेल्थ है या कोई ग्रेजुएट भी है, Affidavit सबको देना पड़ेगा। अब डिपेंड करता है जो असली फेक Affidavit अगर कोई प्रोड्यूस करेगा तो उसमें कोई, कोई प्रॉब्लम हो सकती है। अगर टेंथ ट्वेल्थ है उनको Affidavit देना है कि हमारी हायर क्वालिफिकेशन क्या है। परवेज़ अहमद जी पूछते हैं सर मुझे thirty one point seven three marks आए हैं लेकिन मैं शॉर्ट लिस्ट में नहीं हूँ, कैटेगरी आरबीए में हूँ, फाइनल लिस्ट में आऊँ या नहीं आऊँ? भाई आप सबसे पहले तो अगर आप शॉर्ट लिस्ट में नहीं हो तो आपके चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं, क्योंकि जो शॉर्ट लिस्ट में मैक्सिमम चांसेस तो उनके हैं। लेकिन हाँ, अभी कुछ कह नहीं सकते क्योंकि अगर ग्रेजुएट्स बाहर हो जाएंगे जैसे ही, क्योंकि वो तो होना ही है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम, तो कहीं ना कहीं आपके अगर थर्टी वन तक इतना कम मेरिट जाएगा तो डेफिनेटली चांस आ सकता है। नेक्स्ट Question की तरफ आते हैं। तो नीरज भारती जी पूछते हैं सर प्लीज़ वोटिंग करवाइए, only tenth twelfth for merit. तो भाई मैंने आपकी बात पे बिल्कुल ये वोटिंग करवाई है, आप जल्दी से जाके मेरे चैनल पे और कम्युनिटी सेक्शन में जाएं, कोई और भी गाइस लोगों को मैं कहूँगा कम्युनिटी सेक्शन में जाएं, मैं उन्हें वहाँ पे एक वोटिंग करवाई है कि टेंथ और ट्वेल्थ के लोगों के कितने मार्क्स है, वहाँ पर ज़रूर अपना वोट दें, जिससे मैं अगली वीडियो में बता पाऊँगा कि कितने परसेंट ट्वेल्थ और टेंथ वालों ने मार्क्स गेन कर सके हैं। तो नीरज भारती लिखते हैं जम्मू एनी चांस। अच्छा, हिमांशु शर्मा पूछते हैं मेरा नाम प्रोविजनल लिस्ट में है, मेरे कितने चांसेस हैं? भाई आपका नाम सबसे पहले प्रोविजनल लिस्ट में है, शॉर्ट लिस्ट में, तो बड़ी अच्छी बात है, वो तो कंग्रेचुलेशन की बात है आपके लिए। लेकिन अब आपके कितने मार्क्स हैं तब जाके थोड़ा इंसान गैस कर सकता है, ऐसे तो पता नहीं चलेगा, क्योंकि ऐसे तो फिफ्टी फिफ्टी चांस है, क्योंकि अगर प्रोविजनल लिस्ट में आपका नाम है तो मे भी आ सकते हो, नहीं भी आ सकते हो। उसके अलावा अगला Question है मेडिटेशनल सागर, सर जिसकी qualification form filling time ten plus two थी, अभी भी टेन प्लस टू है, तो क्या बनाना होगा ये Affidavit? बिल्कुल भाई, मैंने पहले ही ये चीज़ बताई कि Affidavit हर किसी को बताना है, चाहे वो टेंथ है या ट्वेल्थ है, तो आपको अपनी Affidavit देना ही होगा कि आपकी मैक्सिमम क्वालिफिकेशन कितनी है। तो ये Affidavit सबको बनाना है। और एक सवाल पहले भी था कि ये Affidavit बनाना कहाँ से है, तो Affidavit यार कोर्ट से बनाना है, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से जाके कहीं पे भी बनाना है आपको। तो उसके बाद अगला सवाल है हमारे पास मनवीर खान का, सर जो अभी भी यूजी हैं क्या उन्हें भी Affidavit बनाना पड़ेगा? बिल्कुल, फिर से सेम सवाल मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि आप सबको Affidavit बनाना ही बनाना है, वो कंपलसरी है, क्योंकि वो एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम सबसे इंपॉर्टेंट और बाकी जैसे डॉक्यूमेंट्स है वो भी एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट रहने वाला है।
नितिन शर्मा कहते हैं कम होगा पर इतना कम नहीं होगा। भाई अपनी अपनी राय है इसमें, बिल्कुल कम तो होगा पर कितना कम होता है वो तो अब फाइनल लिस्ट का जब आउट होगी उसके बाद ही पता लग जाएगा। करप्शन होगा, नए स्टूडेंट्स को नहीं बुलाएंगे जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। करप्शन करप्शन ये सबसे बड़ा मुद्दा है जो इश्ताक कादिर भाई ने कहा, क्योंकि यार काफ़ी ज़्यादा रिपोर्ट्स आ रही हैं ऐसे कि यहाँ से पैसे लिए मांगे जा रहे हैं, वहाँ से ऐसा होगा, ये चीज़ होगी, तो इस बात पे बात करना तो इतना इजी नहीं रहता है, लेकिन हाँ कुछ कह भी नहीं सकते इस बारे में। अच्छा, जिन्होंने फॉर्म भी सही फिल किया है उनको पाँच नंबर तब भी नहीं मिले, वो क्या फंडा है जनाब? हाँ तो भाई अमन वर्मा का काफ़ी अच्छा सवाल है कि जिन्होंने फॉर्म भी सही से भरा था और फिर भी उनको पाँच नंबर नहीं मिले हैं तो उसका क्या है? तो उसके लिए अगर भाई आपने ईमेल कर दिया होगा तो फिर आपको कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो आप अगर अपना अनएम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट बना लेते हैं तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। राहुल सुपर स्टड, हाँ, P W D and ex service man की सिलेक्शन लिस्ट कब आएगी सांबा डिस्ट्रिक्ट की? Please let me know when is the selection list of P W ex service man is able to come. देखो भाई अभी ये तो लिस्ट आई नहीं है, लेकिन जब भी आएगी आप बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, मैं सारी डिटेल चैनल पे आपको दे दूंगा, आप बस इस चैनल के साथ बने रहें। I have no member of my family as a government servant as I got to sudden break so sad. भाई आपके लिए पूरी सहानुभूति, sympathy, I am really sorry उसके लिए आपके साथ ऐसा हुआ। हम गॉड से प्रे करेंगे कि आपको अच्छा हो आगे, लेकिन अब लिस्ट जैसे ही आ जाएगी तो मैं अपने चैनल पे अपलोड कर दूंगा, आपको बस चैनल पे बने रहना है। उसके अलावा सुहेल जी का सवाल है, सर फोर्टी फाइव पॉइंट टफ रहेगा बारामूला एंड हैव इतने and also name in short list and chance chances तो भाई कंफर्म तो किसी का भी नहीं हो सकता, हाँ, लेकिन अगर आपका शॉर्ट लिस्ट में नाम है तो डेफिनेटली आपके चांसेस तो हैं ही। अच्छा, भानु प्रताप कहते हैं जिनकी ग्रेजुएशन नहीं हुई क्या उनको भी बोनाफाइड सर्टिफिकेट देना होगा? ये शायद Affidavit की बात कर रहे हैं, तो भाई Affidavit सबको देना पड़ेगा। सर मेरी ग्रेजुएशन नौ दिन बाद हुई है after filling form, so I am eligible और नॉट? तो भाई ये भी एक इम्पॉर्टेंट Question है। आपने कहा कि आपने फॉर्म भरने के नौ दिन बाद आपकी ग्रेजुएशन हुई है, लेकिन इसकी एक नोटिफिकेशन में कट ऑफ डेट थी, I think अभी मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, सोलह आठ दो हज़ार बीस थी शायद या ऐसा कुछ। उस डेट से पहले अगर आपकी ग्रेजुएशन हुई होगी तो आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। लेकिन आपका कहना है कि जिस दिन आपने फॉर्म भरा था उसके बाद आपके फॉर्म भरना मैटर नहीं करता, क्योंकि एक महीने तक ये फॉर्म फिल हो रहे थे। वो जो डेट दी हुई है उस नोटिफिकेशन पे I think सोलह आठ दो हज़ार बीस है। अगर उससे पहले पहले आपकी ग्रेजुएशन हुई है तो फिर आप इनएलिजिबल हो जाएंगे, लेकिन अगर उसके बाद हुई है तो फिर आप एलिजिबल हैं।
तो नेक्स्ट Question की बात करें तो अजय कश्यप पूछ रहे हैं सर क्या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी अभी? हाँ जी भाई, लिस्ट वो जल्दी ही आएगी और मे बी ये पंद्रह पंद्रह जुलाई तक आ सकती है। तो नेक्स्ट Question है ज्योति वर्मा का Question क्या था, तब तक ग्रेजुएट्स हो जाएंगे हम, अभी लिस्ट अभी लास्ट टाइम चल रहा है, बोला कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? नहीं भाई, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर अभी आप ग्रेजुएशन कर रहे हो तो आपको कोई भी टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। सर मेरी ग्रेजुएशन अक्टूबर 2020 के बाद हुई है, प्लीज़ रिप्लाई कि I am eligible. तो नज़मा जी आप हंड्रेड परसेंट एलिजिबल हैं, आपको बिल्कुल भी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है और अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो बिल्कुल आप सिलेक्शन प्रोसेस में भी आ जाएंगे। तो कोई और सवाल? तो गाइज़ I think आज के इतने सवाल काफ़ी थे और I hope मैंने अपने तरीके से अपने आपके सवालों के बेस्ट से बेस्ट जवाब देने की कोशिश की है। और अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप अपना सवाल मुझे ज़रूर भेज सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, बस आप चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो की कीजिए लाइक और हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए गुड।